Hello and welcome great academy के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है MD Shami. आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि सीआरएम इतना पावरफुल क्यों है कि आज जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, चाहे छोटे बिजनेसेस हों, टोटली ये सीआरएम पे डिपेंडेंट है अपने ग्रोथ और प्रॉफिटेबिलिटी के लिए। अभी तक हमने सीआरएम के बेसिक्स को जाना, कुछ फीचर्स को समझा। देखिए बच्चों, अब हम लोग जानेंगे analytics, contact centre automation, human resource management, artificial intelligence और सेल्स फोर्स ऑटोमेशन, जो कि एक पावरफुल टूल है जो सीआरएम को पावर देता है ताकि कोई भी बिजनेस इस पर टोटली रिलायबल रह सके। इन टूल्स को हम लोग कंपोनेंट ऑफ सीआरएम भी कहते हैं। आपके 2016 के paper में सेल्स फॉर ऑटोमेशन का फुल फॉर्म पूछा गया था और 2018 के paper में किस कंपनी ने इसे लॉन्च किया था, सास कंपनी थी जिसका फुल फॉर्म पूछा गया था। तो एक एक करके हम सारे टॉपिक्स को जानेंगे और समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। देखिए, अब हम लोग समझते हैं एनालिटिक्स को। एनालिटिक्स एक प्रोसेस है डाटास को स्टडी करने का, एनालाइज करने का और उसको रिप्रेजेंट करने का, ताकि अपने मार्केटिंग ट्रेंड्स को हम एक सिंगल क्लिक में समझ सकें। जो भी प्रोडक्ट्स को हमने लॉन्च किया है, इसका डिमांड बढ़ रहा है कि घट रहा है, किस तरह के कस्टमर्स आ रहे हैं, तो इन सारे ट्रेंड्स को हम एक सिंगल स्क्रीन में समझ सकते हैं देख के। जैसा आप पिक्चर्स में देख रहे होंगे, डाटास को रिप्रेजेंट किया गया है, तो इससे ट्रेंड्स को समझने में हमें हेल्प मिलती है और अपने मार्केटिंग डिसीजंस को हम ले सकते हैं। ये हमारे एफिशिएंसी को भी बढ़ाता है, ग्रोथ रेट को भी बढ़ाता है। हमें जो लेबोरियस वर्क पहले करना पड़ता था मैनुअली, इन सारी चीज़ों से हमें छुटकारा मिल जाता है। तो जो डाटाज हमारे पास पहले से मौजूद हैं कस्टमर्स के या प्रोडक्ट्स का डिटेल जो हमारे पास मौजूद है, और जब हमने उसे मार्केट में लॉन्च किया तब हमारे पास जो करेंटली अपडेट है, सारी चीज़ों को एनालाइज करके ये ग्राफ के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर देता है, हिस्टोग्राम के फॉर्म में, चार्ट्स के फॉर्म में या फिगर्स के फॉर्म में या डायग्राम्स के फॉर्म में। देखिए, अब हम लोग समझते हैं कॉन्टैक्ट सेंटर ऑटोमेशन को। ऑटोमेशन एक प्रोसेस है जो कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके डाटास को ऑटोमेटिकली अपडेट कर देती है। जैसे कि पहले क्या होता था, सारी चीज़ें मैनुअली की जाती थी। जितने भी कस्टमर्स हैं, उनके जो डाटाज हैं, उनके जो कॉन्टैक्ट हैं, उनके जो एड्रेसेस हैं, उनके जो बाइंग पैटर्न्स हैं, किस प्रोडक्ट को वो ले रहा है, किस प्रोडक्ट वो नहीं ले रहा है, इन सारी चीज़ों को चीज़ों को डेली रूटीन पे अपडेट करना होता था, जो कि बहुत ही लेबोरियस वर्क है। तो एम्प्लॉयज़ जो है वो माइंडली डिस्टर्ब हो जाता था। तो ऑटोमेशन आने की वजह से डायरेक्टली ये चीज़ें ऑटोमेटिकली हो जाती हैं, तो वो ये काम पे फोकस कर पाते हैं एम्प्लॉयज़ कि जो उनका वर्क है अपने सेल्स पे फोकस कर पाते हैं, ग्रोथ पे फोकस कर पाते हैं। तो इससे हमें ये हेल्प मिलता है कि हमारा कॉस्ट जो है इम्प्रूव हो जाता है, जो हमारा टास्क है डेली अपडेट करने का एक ही चीज़ को, वो उससे हम बच जाते हैं और हमारे एक्यूरेसी को भी बढ़ाता है और हमारे एफिशिएंसी को भी बढ़ाता है, हमारे मैन पावर भी घट जाते हैं और जो एम्प्लॉयज़ हैं कंपनी के वो डायरेक्टली सेल्स से फोकस कर पाते हैं। तो ये जो कॉन्टैक्ट सेंटर ऑटोमेशन है ये ना ही हमारे एफिशिएंसी को इम्प्रूव करता है बट ऑल्सो हमारे कस्टमर एक्सपीरियंस को भी इम्प्रूव करता है। कैसे? जैसे मान लीजिए जो चैटबॉट्स हमारे मौजूद हैं, आईआरसीटीसी का जो आप लोग ऐप खोलते हैं, तो किसी भी अगर कोई भी क्वेरी है आपको ट्रेन से रिलेटेड तो वहाँ पे आप डायरेक्टली पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको डायरेक्टली जवाब मिल जाता है। और अगर आप ट्रांजैक्शंस जो पेमेंट ऑप्शंस हमारे पास मौजूद है पेटीएम या फ़ोनपे, वहाँ पे अगर आपको कोई क्वेरी है, कभी आपका पैसा फंस गया या आपका कुछ पेंडिंग चला गया, ट्रांजैक्शंस नहीं हुआ, तो वहाँ पे आप कॉमन क्वेश्चंस को वहाँ पे पूछ सकते हैं। I hope contact centre automation आप लोग समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। देखिए अब हम लोग समझते हैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट को। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एक बहुत ही इफेक्टिव तरीका है ह्यूमन रिसोर्स और उसके स्किल्स को मैनेज करने का। स्किल्स को समझना बहुत ही ज़रूरी है ताकि उसके आधार पे किसी भी व्यक्ति को हम टास्क दे सकें या जॉब दे सकें। जब हमें उसका ज़रूरत महसूस हो किसी भी सिचुएशन पे या किसी भी मोमेंट पे, तब हम लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। हर एक व्यक्ति का स्किल जो है एक जैसा नहीं होता है। जैसे कि कोई बोलने में अच्छा है, कोई लिखने में अच्छा है, कोई कंप्यूटर को ऑपरेट करने में अच्छा है या फिर कोई सेल्स में अच्छा है। तो जो कंप्यूटर को ऑपरेट करने में अच्छा होगा, अगर उसको हम लोग सेल्स का काम दे देंगे तो वो एफिशिएंटली नहीं कर पाए कर पाएगा, तो कंपनी का ग्रोथ हमारा डाउन चला जाएगा। तो किसी भी कंपनी में ग्रोथ करने के लिए हर एक व्यक्ति के स्किल्स के आधार पे उसके जॉब प्रोफाइल मैच करके हम उनको जॉब देते हैं या टास्क देते हैं और उनका इस्तेमाल भी करते हैं। ये हर एक कंपनी द्वारा किया जाता है, चाहे वो कंपनी छोटी हो चाहे वो कंपनी बड़ी हो। देखिए अब हम लोग समझते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब होता है एक कंप्यूटर सिस्टम या प्रोग्राम डेवलप करना जो कि हमारे टास्क को परफॉर्म कर सके, जिसके लिए ह्यूमन इंटेलिजेंस का ज़रूरत होता है। जैसे कि डाटाज को अपडेट करना डेली रूटीन के बेसिस पे, या विजुअल परसेप्शन, मतलब हम किस चीज़ को डायरेक्टली देख के समझ सकते हैं कि किस कस्टमर ने किस चीज़ों को ख़रीदा है। स्पीच रिकॉग्निशन, कस्टमर्स के वॉइस को सुन के ये समझ जाते हैं कि ये कौन सा कस्टमर है, हमारा जो रेगुलर कस्टमर है वो है कि नया कस्टमर हमारे पास आया है। डिसीजन मेकिंग, किसी भी मार्केटिंग डिसीजन लेने में हमें ये सक्षम बनाता है और अगर कोई दूसरे रीजन से है, पंजाबी है या बंगाली है, हमें लैंग्वेज समझ में नहीं आ रहा है, तो ये ट्रांसलेट करके हमारे समझने के लैंग्वेज में, हिंदी लैंग्वेज में या इंग्लिश लैंग्वेज में, जिस भी लैंग्वेज में हम लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं उसमें ट्रांसलेट कर देता है। तो ये सारी चीज़ें जो है ऑटोमेटिकली हो जाती है, जिस जो कि प्रोग्राम द्वारा होता है। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं सीआरएम में, ये सेल्स फोर्स आइंस्टाइन द्वारा लॉन्च किया गया था, डेवलप किया गया था। जिस आप लोग इस पर ध्यान दीजिएगा, सेल्स फोर्स ऑटोमेशन टूल है और ये सेल्स फोर्स आइंस्टाइन एक कंपनी है जिसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को डेवलप किया था। देखिए, अब हम लोग समझते हैं सेल्स फोर्स ऑटोमेशन को। सेल्स फोर्स ऑटोमेशन क्या होता है? तो सेल्स फोर्स ऑटोमेशन जो है एक टूल है जो कि सेल्स प्रोसेस को ऑटोमेट कर देता है, ताकि जो हमारे सेल्स टीम है वो रिपोर्ट्स जनरेट करने या एनालाइज करने के बजाय टोटली जो है सेल्स से फोकस करे, ताकि अपने टाइम को वो बचा सके और बिजनेस ग्रोथ को इम्प्रूव कर सके, अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ा सके। एस एफ ए जो है बहुत सारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये फोरकास्टिंग में भी हेल्प करता है, सेल्स फोरकास्टिंग में। जैसे कि इन फ्यूचर जो है हमारा बिजनेस डाउन हो रहा है कि बढ़ने वाला है, हमारा जो टेक्निक है जो हम बिजनेस में डिसीजंस ले रहे हैं वो कितना एक्यूरेट है, इन सब चीज़ों को ये बहुत ही पीसफुली और बहुत ही एक्टिवली कर देता है ऑटोमेटिकली। हमें डिसीजंस लेने में कोई भी दिक्कत नहीं आती है। अगर हमारा कंपनी जो है ग्रोथ जो फ्यूचर में डाउन जाने वाला है तो इसको भी पहले से इंडिकेट कर देता है और एक्यूरेट डिसीजंस लेने में हेल्प करता है। एस एफ ए जो टेक्निक है, टूल है, इसका जो लॉन्चिंग है ये सितंबर से नवंबर के बीच में 1999 में हुआ था मार्क बेनियोफ के द्वारा, जो कि पहले ओरेकल में काम करते थे। बाद में इन्होंने खुद की कंपनी बना ली कुछ लोगों के साथ मिलके, जिनका नाम था सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस यानी कि सास। देखिए, अब हम लोग जानते हैं कि एस एफ ए के की फीचर्स क्या-क्या हैं। पहला जो है activity tracking and alerts. Company में क्या-क्या एक्टिविटी हो रही है, क्या वो सही एक्टिविटी हो रहा है या कुछ गलत डिसीजंस लिए जा रहे हैं, इन सब के बारे में पहले से अलर्ट कर देता है सेल्स टीम को, ताकि वो करेक्ट डिसीजंस ले सके, अपने नेक्स्ट स्टेप को ले सके, अपने वर्क्स को बिल्डअप करने के लिए, अपने सेल्स को बिल्ड करने के लिए। नेक्स्ट जो है automate the sales process. Sales process को ऑटोमेट कर देता है। तो कैसे ऑटोमेट करता है? जैसे कि मान लीजिए उसने अगर आपको ईमेल भेजा है किसी भी प्रोडक्ट्स के बारे में, अगर आपको वो टाइम नहीं मिला ईमेल खोलने का, तो ये ऑटोमेटिकली रिकॉग्नाइज कर लेता है कि वो ईमेल को नहीं खोला गया है और 2 या 3 दिन के अंदर जो ल-, जो टाइम हमने फिक्स किया होता है उसमें, उस टाइम के अंदर दोबारा ईमेल को भेज देता है, ताकि उस प्रोडक्ट्स को आप देख सकें उसमें क्या खासियत है, क्या किस प्रोडक्ट को कंपनी ने लॉन्च किया है, इसके बारे में आप लोग डिटेल में समझ सकें। प-, अब तीसरा जो है, take the hassle out of scheduling appointment. Take the hassle out of scheduling appointment का मतलब है कि जैसे पहले क्या होता था, पहले घर घर जाके किस क्लाइंट से अपॉइंटमेंट लेना है कि नहीं लेना है, क्या करना है, कब अपॉइंटमेंट लेना है, बहुत ही मतलब ये लेबोरियस वर्क है और बहुत ही माइंडली डिस्टर्ब हो जाता है, कॉन्फिडेंस लूज कर देता है सेल्स टीम। तो ये क्या करता है एस एफ ए जो है, ये डायरेक्टली क्लाइंट जब जो ईमेल भेजेगा शेड्यूल, शेड्यूल करने का, कब हमको मीटिंग फिक्स करना है, तो जब हमारा कस्टमर रिस्पॉन्ड करेगा उस पर, तो हमारे सेल्स टीम को वो इन्फॉर्म कर देगा, ताकि कस्टमर सेल्स टीम जो है वो कॉन्फिडेंट रहे और डायरेक्टली जाकर क्लाइंट से मीटिंग कर सके, उसे कोई हिचकिचाहट ना हो। और चौथा पॉइंट जो है, ऑटोमेटिकली असाइन लीड्स, लीड्स को डायरेक्टली असाइन कर देता है, कौन सा लीड हमको लेना है या कौन सा लीड नहीं लेना है। तो कंपनी मैट्रिक्स के हिसाब से, जैसे कौन सी इंडस्ट्री है, लोकेशन क्या है उसका, साइज क्या है, उस हिसाब से हमें लीड्स को प्रोवाइड कर देता है, ताकि हमें खुद से वो चीज़ें ना करनी पड़े, क्योंकि बहुत दिक्कतें आती हैं खुद से लीड्स को डिसाइड करना, हर चीज़ को समझना मैनुअली। तो एस एफ ए टूल जो है डायरेक्टली सारे इन्फॉर्मेशंस के थ्रू हमें लीड्स को असाइन करने में हेल्प करता है। और जो है जो सारे रिपोर्ट्स हमारे पास मौजूद हैं, डाटा जो हमारे पास मौजूद है, जब हमें उससे जानना होता है या मैनेजर जो आते हैं जिसको हम बुलाते हैं, सेल्स मैनेजर्स जो होते हैं, डायरेक्टर्स जो होते हैं, जब कंपनी को चेक करते हैं उन लोग, तो ये डायरेक्टली रिपोर्ट भी प्रोड्यूस कर देता है और जो है राइट लीड से फोकस करता है, मतलब किस लीड को हमको लेना है, कौन सा लीड हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है मार्केटिंग के लिए, बिजनेस ग्रोथ के लिए, उस पर फोकस करता है, ना कि जो लीड बेवजह की है। पहले क्या होता था, मैनुअली जो है करने में कुछ हम ऐसे लीड्स पे चले जाते थे जो कि हमारे मार्केटिंग के लिए प्रॉफिटेबल नहीं था, हमारे बिजनेस के ग्रोथ में जो इम्प्रूवमेंट नहीं करता था। अब क्या होता है कि एस एफ ए टूल जो है हमें राइट लीड लेने में फोकस करता है, वो खुद बता देगा आपको कि किस लीड के पास जाना है जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है और हमारे बिजनेस को इस तरीके से एस एफ ए टूल जो है इम्प्रूव करने में हेल्प करता है। आई होप आप लोग एस एफ ए के की फीचर्स को समझ गए होंगे कि किस तरीके से ये एस एफ ए टूल काम करता है। ये बहुत ही इफेक्टिव है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि 2016 में एस एफ ए का फुल फॉर्म पूछा गया था और 2018 में सास का फुल फॉर्म पूछा गया था। तो ये सारे टॉपिक्स जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी एग्जाम में क्या पूछा जाएगा ये हमें पता नहीं है। तो इन टॉपिक्स को आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, इसके आप लोग नोट्स बना लीजिए या हमारे पीडीएफ को फॉलो कीजिए। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। Thank you for watching my video. इस लेक्चर से या पिछले लेक्चर से अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या हमारे टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।